क्या आप AC के साथ पंखा चलाते हैं? पंखा चलाने से क्या फ़ायदा होगा? क्या हमारी इलेक्ट्रिसिटी बचेगी? क्या AC को कोई नुकसान तो नहीं हो जाएगा? दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या आपको AC के साथ पंखा चलाना चाहिए या नहीं, और इसके क्या फ़ायदे होंगे और क्या नुकसान आपको देखने को मिलेगा, पूरी बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हो तो दोस्तों हमारे साथ प्यार का रिश्ता जोड़ लीजिए, क्योंकि इसी तरीके के वैल्यूएबल वीडियो की इन्फॉर्मेशन मैं अपने चैनल पर आप सभी के लिए टाइम टू टाइम लेकर आता रहता हूँ, जो कि आपका नॉलेज बढ़ाते रहते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि पंखा चलाने से क्या फ़ायदा होगा। दोस्तों, फ़ायदा नंबर वन ये है कि जब कभी भी अगर आप पंखा चलाएंगे AC के साथ और आपका जो रूम है वो थोड़ा सा बड़ा है और आपकी मजबूरी है कि आपने AC एक ऐसे डायरेक्शन में लगाया है जहां पर कोने-कोने में जो है वो हवा सर्कुलेट नहीं होती है, जिससे कि आपके रूम को ठंडा होने में थोड़ा सा टाइम लग जाता हो। तो ऐसे कंडीशन में अगर आप पंखे को भी साथ में चलाएंगे तो उससे क्या होगा कि दोस्तों, जो पंखे का काम होता है आपके रूम के अंदर जो भी हवा अवेलेबल है, चाहे वो गर्म हो या ठंडी हो, उसको आपके रूम में चारों तरफ सर्कुलेट करना शुरू कर देता है। तो ऐसे में दोस्तों क्या होगा कि आपका जो रूम है वो जल्दी से ठंडा हो जाएगा। और यहां पर एक अच्छी बात यह है कि आपको जो टेम्परेचर है वो भी कम नहीं रखना पड़ेगा। जैसे कि बहुत से जो लोग होते हैं 16 डिग्री रखते हैं या 18 डिग्री रखते हैं या 21 रखते हैं या 22 रखते हैं, तो आपको इतने टेम्परेचर पे AC को चलाने की जरूरत नहीं है। आप जो है वो 24 डिग्री या 25 या 26 भी रख सकते हैं। उससे दोस्तों आपका जो रूम है वो जल्दी ठंडा होगा और आपको एक अच्छा बेटर एयर कंडीशन का एक्सपीरियंस जरूर होगा। अब हम बात करते हैं दूसरे फायदे के बारे में। तो दोस्तों, बिजली की बचत होगी या नहीं, आपके मन में एक सवाल है कि अगर AC भी चल रहा है, पंखा भी चल रहा है यहाँ, तो फिर दो दो जो है वो यूनिट चल रहे हैं तो बिजली तो ज़्यादा ही लग जाएगी। ऐसा दोस्तों बिल्कुल नहीं है। इसके पीछे क्या रीज़न है वो मैं आपको बता देता हूँ कि दोस्तों जब कभी भी आप AC चलाएं और उसके साथ पंखा भी चला रहे हैं तो जो टेम्परेचर है उसे आप जो है वो 24 के आसपास रखें। 24 डिग्री टेम्परेचर जो होता है दोस्तों वो बिल्कुल ह्यूमन बॉडी के लिए एकदम बिल्कुल सही टेम्परेचर होता है, जिससे कि आपकी जो बॉडी है बहुत काफ़ी कंफर्टेबल फील करती है। अगर आप 24 डिग्री के आसपास टेम्परेचर रख रहे हैं और साथ में फैन भी चला रहे हैं तो इसमें क्या होगा दोस्तों कि आपका जो रूम है एक तो जल्दी ठंडा होगा और दूसरा जो कंप्रेसर है उसके ऊपर एक्स्ट्रा लोड नहीं पड़ेगा, वो कम वोल्टेज पर काम करेगा, जिससे कि आपको बिजली की बचत होगी ही होगी। और रही बात पंखे की, तो दोस्तों पंखा इतनी बिजली कंज्यूम नहीं करता है as compare to air condition. जहां एयर कंडीशन को आप 21 डिग्री या 22 पर चलाकर एक्स्ट्रा पावर कंजप्शन कर रहे थे, वहां पर आप 24 डिग्री टेम्परेचर सेट करेंगे तो उससे क्या होगा कि आपकी बिजली की बचत तो होगी ही होगी। इसके अलावा दोस्तों आप एक चीज और कर सकते हैं कि जब कभी भी आप AC चला रहे हो, खासकर नाइट के वक्त, तो उसमें टाइमर भी आप सेट कर सकते हैं। सपोज आपने चार घंटे का टाइमर सेट कर दिया या पाँच घंटे का टाइमर सेट कर दिया, तो जब कभी भी आपका जो रूम है वो पूरी अच्छी तरीके से ठंडा हो जाएगा और साथ में फैन भी चल रहा है तो ठंडक आपके रूम में बनी रहेगी और पांचवें घंटे या चौथे घंटे के बाद एयर कंडीशन जो है बंद हो जाता है, तो लगातार आपका रूम ठंडा ही रहता है, क्योंकि जो ठंडी हवा पहले से आपके रूम के अंदर मौजूद है उसको आपका फैन जो है वो सर्कुलेट कर रहा है। इससे आपकी नींद भी डिस्टर्ब नहीं होगी और जो एक्स्ट्रा बिजली की खपत एयर कंडीशन को चलने में लगने वाली थी वो भी आपकी सेव हो जाएगी। तो ये तो हो गई फायदों की बात। अब हम बात करेंगे कि क्या पंखे को साथ में यूज करने से कोई नुकसान है। तो नुकसान नंबर वन की बात करते हैं दोस्तों। अगर आप ऐसे एरिया से बिलोंग करते हैं जहां पर रोड के किनारे आपका घर है और बहुत ज़्यादा धूल रहती हो, तो ऐसे में क्या होगा कि दोस्तों जब कभी भी पंखा चलता है तो उसके आसपास जितनी भी चीज़ें आती हैं, चाहे वो डस्ट पार्टिकल हो या धूल हो, कुछ भी हो, उसको भी आपके रूम में घुमाना शुरू कर सकता है। और फिर यहां पर क्या होगा कि दोस्तों जो एसी के फिल्टर होते हैं उसके ऊपर धूल जम जाएगी। तो ऐसे में आपके लिए इतना बड़ा नुकसान तो नहीं है, लेकिन आपको टाइम टू टाइम जो है वो फिल्टर को साफ करना पड़ेगा या फिर सीजन के टाइम में जो है वो आपको सर्विसेज भी दो से तीन करानी पड़ सकती हैं। तो ये एक नुकसान आपको देखने को मिलता है। नुकसान नंबर दो की बात करें दोस्तों, अगर आपका रूम का एनवायरनमेंट प्रॉपर एयर सील्ड नहीं है और आपका रूम के पास में ऐसी कोई जगह है जहां से आप लगातार आना जाना करते रहते हैं, या मेन डोर है या खिड़की के पास ऐसा कोई गैप है जिससे कि बाहर की गर्म हवा भी आ जाती है और अंदर की हवा बाहर भी ट्रेवल कर लेती है, तो फिर नुकसान है। क्योंकि दोस्तों जब कभी भी फैन चलेगा तो जो आपके रूम के अंदर जो ठंडी हवा है उसे फैन बाहर फेंकना शुरू कर देगा और ऐसे में आपके एसी को वापस कूलिंग को मेंटेन करने के लिए एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा, कंप्रेसर को दोबारा जोर लगाना पड़ेगा। तो यहां पर आपको बिजली की बचत भी नहीं होगी और कूलिंग में भी डिस्टर्बेंस रहेगा। तो दोस्तों एक बात का खास ख्याल जरूर रखिएगा कि आपका रूम अगर प्रॉपर एयर सील्ड है, वहां से हवा जो है वो लीकेज नहीं होती हो, तब आप फैन जरूर यूज करें, आपको जरूर फायदा होगा, पावर सेविंग होगी, कूलिंग अच्छी खासी होगी और साथ में बिजली की बचत भी होगी। नुकसान भी हमने आपको बता दिए, नुकसान इतने ज्यादा नहीं है। और अगर आप ये एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो दोस्तों आज रात से ही आप ऐसा काम कीजिए कि अपने एसी का टेम्परेचर को 24 डिग्री पे सेट कर लीजिए, साथ में फैन को ऑन करिए और एयर कंडीशनिंग एक्सपीरियंस को एक्सपीरियंस कीजिए। आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि पंखे चलाने के कितने फायदे हैं। और अगर आप बिजली की सेविंग करना चाहते हैं तो साथ में ऑफ टाइमर भी सेट कर लें। एसी को जितनी देर आप चलाना चाहते हैं उतना आप जो है सेट करते हैं, उसके बाद पंखा अपना काम करेगा ही करेगा, कूलिंग भी अच्छी आएगी, आपको अच्छी नींद भी आएगी और आपको एक बहुत अच्छा एयर कंडीशन का एक्सपीरियंस जरूर होगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये यूजफुल टिप्स जो है वो जरूर पसंद आई होगी और अगर पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ जरूर शेयर कीजिए। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं आपके सवालों की इंफॉर्मेशन आपको 24 आवर्स में जरूर दूंगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।